नवी मुंबई पुलिस ने दलित शक्स पर धूका थानी में जूते चाटने को क्या मजबूर कहा जाता है कि अधिकारी ने उस दलित व्यक्ति के खिलाफ शिकायत की थी जिसने कलमबोली पुलिस इस्टेशन के अधिकारियों द्वारा साइबर घुटाले में ठाकी जाने के बाद अपने शिकायत दर्श करने में दिखाई गई हिश्की चाहट के बारे में वरिस्ट पुलिस अधिकारियों से शिकायत की थी नभी मुंबई के कलंबोली पुलिस इस्टेशन में तैनाथ एक सहाय पुलिस निरिक्षक पर गुरुवार को थाने परिसन में 28 वर्षिय एक दलित व्यक्ति के साथ मारपीट करने का मामला दर्श किया गया पीडित विकास उजगारे के खिलाफ कत्रित रूप से जाती सूचक गालिया देने के आरोप में अधिकारी दिनेश पाटिल पर भी अनुसूचित जाती अत्याचार निवारन अधिनियम के तहत मामला दर्श किया गया है पाटिल पर आरोप है कि उन्होंने थाने में उजगारे के चहरे पर ठुका और उन्हें अपनी जूती चाटने के मजबूर किया कहा जाता है कि पाटिल ने उजगारे की खिलाफ शिकायत की थी जिन्होंने साइबर घुटाले में ठगे जाने के बाद अपनी शिकायत दर्ज करने में कलंबोली पुलिस इस्टेशन के अधिकारियों द्वारा दिखाई गई घिचकी चाहट के बारे में वरिस पुलिस अधि टीम मौके पर पहुंच गए उजगारे ने कहा कि चोट लगने के कारण उन्होंने पुलिस अधिकारियों से उन्हें अस्पतार ले जाने के लिए कहा लेकिन उन्होंने इंकार कर दिया बहुत मिन्नते करने के बाद अधिकारी मुझे पनवेल के एक सरकारी अस्पताल में ले गए डॉक्टरों ने पुलिस को मुझे दूसरे अस्पिताल में ले जाने की सलहा दी हाला कि अधिकारी मुझे कलम बोली पुलिस इस्टेशन ले गए जहां मुझे फर्स पर बैटने के लिए मजबूर किया गया अभी पार्टिल आया और मुझे थपड मानने लगा उन्होंने कहा कि पुलिस ने उनके पहचान उस व्यक्ति के रूप में की जिसने उनके खिलाफ शिकायत की थी नाराजगी रखते हुए पार्टिल ने मेरी चेरे और गर्दन पर मारना शुरू कर दिया इसके बाद वह मुझे घसीकते हुए कमरे मिले गया जहां मुझ पर बेरहमी से हमला किया गया अधिकारे ने तम मुझे मेरी जाती के बारे में पूशा जब मैंने कहा कि मैं एक दलित हूँ तो उसने मेरी जाती को गाली दी और मुझे पर निचली जाती का होने के लिए थूका था इस वर्षी ने कहा पार्टिल ने उसे अपने जूते चाटने के लिए मजबूर किया उन्होंने दावा किया कि साजनवरी को सुबह करीब तीन वजे कलमगोली पुलिस उन्हें कमोठे के MGM अस्पताल ले गई वहाँ छोड़ दिया और मारपीट में लगी चोटो के कारण उस गारे तीन दिनों तक MGM अस्पताल में रहे एक बार जब मुझे छुटी ने दी गई तो मैंने एक वकील को काम पर लखा और शिकायत दर्ज कराई मेरा बयान 14 जन्वरी को जोर्नल डिप्टी कमिश्टर और सहाय पुलिस आयुक द्वारा दर्ज किया गया था उस गारे ने कहा